हेला स्टूडन गुड मॉर्निंग एवरिवान तोड़े इज आई विल यू टीच यू स्टांडर्ड थर्ड सब्जेक इंग्लिश एंड यूनिट नंबर सिक्स ट्राफिक लाइट तो आपने देखो रोल पर ट्राफिक लाइट तो देखी होगी तो आज यूनिट नंबर सिक्स है ट्राफिक लाइट पे हैं एक्टिविटी फर्स्ट स्टूड़ी तो फॉलोईग ट्राफिक लाइट ट्राफिक साइन एंड धेर मीनिंग्स यू हैव तो आइडेंटिफाइ प्लेज वेर यू सी दिस साइन देखो यहाँ पर ट्राफिक करना हैं अपने यह देखके को पता चलके कि आपने कहाँ पर देखी हैं कौनसी जगह पर आपने साइन देखे तो फर्स्ट है देखो यह दूद्धी किसकी आपने यह उसका साइन हैं है देखो सेकंड नंबर है यह sign है no stopping or standing तो आप यहां पर जो vehicles है वो stop भी नहीं कर सकते और standing यानि कि park भी नहीं कर सकते तो यह भी sign है and three number की sign है देखो एस एक सा arrow है तो इसमें क्या है compulsory ahead only यानि कि आपको compulsory आगे ही जाना है एसा four number है a sign compulsory left यानि कि आपको compulsory left पर ही जाना है five number की sign है compulsory turn left यानि कि आपको compulsory turn left ही लेना है six number की sign है compulsory turn right तो आपको compulsory जो है right turn करना है and seven number की sign है compulsory turn right ahead यानि कि आपको compulsory आगे जाके turn right करना है and eight number की sign है compulsory turn left ahead यानि कि आपको compulsory आगे जाके left ही turn करना है 10 number की sign क्या के रही है कि compulsory ahead और turn left तो आपको compulsory आगे भी जाक सकते है and आप turn left भी कर सकते हो यानि कि left side भी आप जा सकते हो 11 number की sign क्या केती है compulsory ahead और turn right आप compulsory जो आगे भी जा सकते हो and turn right भी कर सकते हो 12 number की sign है compulsory cycle track तो आप यहाँ पे compulsory यानि कि आप आप जो है bicycle cycle एसी जो वहिकल है वह यहाँ पर जला सकते हो and 13 number की sign क्या केती है कि compulsory sound horn यानि कि आपको compulsory जो horn है वो बजाता बजाना है एसा देखो यहाँ पर कुछ यहाँ पर एक टेबल दिया है उसमें यहाँ पर signals के नाम लिखने है number and उसका meaning क्या है वह आपको यहाँ पर लिखना है and where do you see the sign तो यह sign आपने कहां पर दिखा देखा है यह यहाँ पर आपको लिखना है तो first यहाँ पर एक example हमें दिया गया है compulsory three signal number three देखो यह compulsory ahead only तो हमें compulsory आगे ही जाना है एसा तो कि on the walking areas in the garden तो जो गार्डन का एरिया था उसमें आप यहाँ यहाँ उसने signal देखा है तो मैं यह देखो पर लिखा है first मैंने कहां पर देखा है no parking तो no parking हमने कहां देखा है तो कि on the city road जो city road होता है पर वहां पर लिखा होता है कि no parking second number है no stopping or standing तो वो भी हमने कहां पर देखा है तो कि on the city road थर्ड है compulsory ahead only यह भी हमने कहां पर देखा है तो कि on the city road and highways फोर्थ जो है compulsory kept left तो यह sign भी हमने कहां पर देखा है कि on city road and highways पे हमने यह दिखा है 5 numbers temporary turn left तो यह sign भी हमने कहां पर देखा है तो कि on city road and highways पे देखा है and compulsory turn right तो यह भी हमने कहां पर दिखा है or city road and highway 7itas Turitt Re turn लिख लेखके हैं और अपिसने लख सकते हो नेक्स्ट एक्टिभीटी no.2 तो आपको यहां पर एक रेम्स दी गई है उसको सिंग करनी यानी की गानी है तो मैं यहां पर पहले पॉड़ लेती हूँ रेड लाइट, रेड लाइट, वाट डू यू से आई से स्टोब, स्टोब तो की रेड लाइट क्या करते हैं? रेड लाइट, रेड लाइट, वाट डू यू से रेड लाइट, तुम क्या कहते हो? तो कि वो कहते हैं कि I say stop, stop, stop मैं जो वहिकल को stop, stop करती हूँ और श्टोब राइट अवे ओरेंज लाइट, ओरेंज लाइट, वाट डू यू मीन? I mean wait, wait Till the light goes green ओरेंज लाइट का मतलब क्या होता है? कि wait, wait यानि कि तुम रुको ऐसा जब तक green light नहीं होती green light, green light what do you say? I say go and go right away तो green light का क्या जो green light है वो क्या कहती है? green light, green light what do you say? तुम क्या कहते हो? तो कि वो कहता है कि I say go and go right away आप जो वहिकल से वो उसको कहते है कि अब तुम जा सकते हो तो यह जो यह रेंज से वो आपको रेट करने हैं दिखो red light, red light what do you say? I say stop, stop, stop right away orange light, orange light what do you mean? I mean wait, wait till the light goes green green light, green light what do you say? I say go and go right away तो यहाँ पर मैं यह एक्टिविटी जो second activity है वो मैं complete करते हो and next activity number पर 3 पर है traffic light जो एक story है वो मैं next period में आपको जो read करूंगी तो यहाँ पक तक आपको यह read and write करने हैं अपनी notebook में जो मैं एक हृटो टो टो एक हृटो जो एक लागए आपको प्रूश संपर